हेलो ऑल ऑफ यू आपको जैसे कि पता है कि हम Lucent की बुक आपको करा रहे हैं, Lucent की दोनों बुक्स हम कर रहे हैं, ठीक है। एक तो आपकी डिटेल वाली है जो थ्योरी की है और दूसरी आपकी वस्तुनिष्ठ है जिसमें कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन दिए गए हैं, जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। तो इस बुक के जो हमने कई पार्ट कर लिए हैं, अगर आप वो आपने नहीं देखे देख लीजिए। ये थर्ड वाला चल रहा था, ठीक है, थर्ड का ही सेकेंड पार्ट चल रहा है जो धार्मिक आंदोलन, ठीक है। धार्मिक आंदोलन का एक पार्ट मैंने बना दिया था जिसमें पचास क्वेश्चन थे, ठीक है। वो अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिए। इस चैप्टर के जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उन्हें आज हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आप किसी भी अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये Lucent की बुक आपके लिए महत्वपूर्ण है, आप इसे देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ तक कर चुके थे क्वेश्चन फिफ्टीन तक, सॉरी क्वेश्चन फिफ्टी तक कर चुके थे, पचास क्वेश्चन हमने यहाँ कर लिए थे, ठीक है। इसके आगे एक क्वेश्चन आज हम करेंगे, क्वेश्चन फिफ्टी वन, ठीक है। इसके जो पच-, पहले के पचास क्वेश्चन है ये आपको, धार्मिक आंदोलन पार्ट वन करके मिलेगा, पार्ट फर्स्ट करके, ठीक है। देख लीजिएगा उसमें जो Lucent की ऑब्जेक्टिव टाइप की बुक के Question Answer नाम की जो लिस्ट बनी हुई है उसमें देख लेना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, इक्यावन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ, ठीक है, पार्श्वनाथ से संबद्ध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है, ठीक है। पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण ये जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है, ठीक है, जैनों का सिद्ध क्षेत्र माना जाता है। वो कौन सा स्थान है? सम्मेद शिखर। कौन सा स्थान है वो? सम्मेद शिखर, ठीक है, वो स्थान सम्मेद शिखर है। सम्मेद शिखर जो स्थान है वो जैन, जैनों के लिए सिद्ध स्थान माना जाता है क्योंकि यहाँ पर पार्श्वनाथ का संबंध है, ठीक है। ये इस, इस स्थान से पार्श्वनाथ का संबंध होने का, होने के कारण जैनों के लिए ये सम्मेद शिखर जो है मैं, इनके लिए पवित्र स्थान माना जाता है, ठीक है, सिद्ध स्थान माना जाता है। बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, बौद्ध की मृत्यु के बाद, ठीक है, याद रखेंगे कि जब भगवान बुद्ध नहीं रहे थे उनकी मृत्यु के बाद जो पहली प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, महाकश्यप ने की थी, ठीक है, इनका नाम आप याद रखेंगे महाकश्यप, ठीक है। जो महाकश्यप थे इन्होंने पहली बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की थी, की थी और ये जो पहली बौद्ध संगीति थी ये बुद्ध के भगवान बुद्ध के ना रहने के बाद आयोजित हुई थी, जिसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी, ठीक है। महाकश्यप ने इसकी पहली बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की थी।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, निम्नलिखित में से बुद्ध के जीवन काल में की संघ प्रमुख होना चाहता था, ठीक है, जो इनमें से बुद्ध के जीवन काल में ही, ठीक है, बुद्ध के जीवन काल में, ये लाइन आप याद रखेंगे कि बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था। वो कौन था ऐसा व्यक्ति जो कि बुद्ध के जीवन काल में ही, बुद्ध के जीवित रहते ही संघ का प्रमुख होना चाहता था? तो वो कौन था? देवदत्त, ठीक है, देवदत्त का आप नाम याद रखेंगे। जो देवदत्त था वो बुद्ध के जीवित रहते ही, उनके होते हुए ही संघ का प्रमुख होना चाहता था, ठीक है, जिसका नाम है देवदत्त। तो देवदत्त ऐसा व्यक्ति है जो बौद्ध के जीवित रहते हुए भी उनके जीवन काल में ही संघ का प्रमुख होना चाहता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख, जो इनका जो बेसनगर अभिलेख, इनका जो ये अभिलेख है संदर्भित है किसका? इनका नाम आप याद रखेंगे हेलियोडोरस, ठीक है। हेलियोडोरस का जो बेसनगर का अभिलेख है वो किससे, किसके संदर्भ में है संदर्भित है? ये केवल वासुदेव से संबंधित है, ठीक है। ये किससे संबंधित है? ये केवल वासुदेव से संबंधित है। आप ये बात याद रखेंगे कि ये केवल इनका जो अभिलेख है वो वासुदेव से केवल संबंधित है। कौन सा अभिलेख? जो हेलियोडोरस का, ठीक है, ये अभिलेख किसका है? हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख, ठीक है। हेलियोडोरस का बेसनगर का जो अभिलेख है वो संदर्भित है वासुदेव से, ठीक है, केवल वासुदेव से संबंधित है, इससे में किसी और का संबंध नहीं है इससे। बौद्ध धर्म के विषय में कौन से कथन सही हैं? ठीक है, कथन वाला भी आप पूरा पढ़ेंगे कि बौद्ध धर्म के संबंध में कहीं की लास्ट में क्या होता है, नहीं लिखा होता है, तो नहीं पर ध्यान आप जरूर देंगे। यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर सही पूछे गए हैं कि बौद्ध धर्म से संबंध, बौद्ध धर्म के संबंध में, बौद्ध धर्म के विषय में कौन कौन से कथन सही हैं, तो ये तीनों कथन बौद्ध धर्म के संबंध में सही हैं। उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया था, ठीक है। जो बुद्ध थे उन्होंने उनके धर्म में, बुद्ध के धर्म में वर्ण और जाति को अस्वीकार नहीं किया गया था, ठीक है। याद रखेंगे आप कि बुद्ध के समय में जो वर्ण थे और जाति थी, ठीक है, वर्ण और जाति को इन्होंने अस्वीकार नहीं किया था, इन्होंने सभी को स्वीकार किया था, ठीक है। इन्होंने किसी ना वर्ण को अस्वीकार किया था, ना ही जाति को अस्वीकार किया था। उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी थी, ठीक है। जो बौद्ध धर्म था इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जो ब्राह्मण वर्ग था, ठीक है, ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि, जो ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि थी उन्हें इन्होंने चुनौती दी थी, ठीक है। तो बुद्धों ने बुद्ध धर्म के दौरान क्या हुआ था कि ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक चोटी को उन्होंने चुनौती दी थी। और थर्ड है, उसने कुछ एक शिल्पों को हीन या निम्न माना था, ठीक है? कुछ ऐसे शिल्पकार थे जिन्हें भी उन्होंने तुच्छ या हीन माना था, निम्न माना था, ठीक है? नीचे दर्जे का माना था। तो कुछ ऐसे, कुछ एक जो शिल्पकार थे, शिल्प का काम करते थे, उन्हें भी उन्होंने नी उन्होंने हीन या निम्न माना था। तो तीनों ये कथन सही है बुद्ध धर्म से, ठीक है? फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन है, वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की थी? ठीक है, वासुदेव कृष्ण की पूजा किसने शुरू की थी? तो ये शुरू की थी सातवोते ने, ठीक है, ये किसने शुरू की? ठीक है, तो ये सातवितों ने शुरू की थी। सातवितों ने किसकी पूजा शुरू की थी? सातवितों ने वासुदेव कृष्ण की पूजा शुरू की थी, ठीक है, सातवितों ने वासुदेव कृष्ण की पूजा शुरू की थी, हाँ, शुरू की थी इन्होंने। फिफ्टी सेवन, अब फिफ्टी सेवन पूछा गया है निम्नलिखित चार स्थानों, जो निम्नलिखित चार स्थानों में से बौद्ध संगीतियों का सही कालक्रम नीचे दिए हुए कूट में ज्ञात कीजिए, ठीक है। जो बौद्ध धर्म की जो चार संगीतियां हुई थी, ठीक है, जो चार स्थानों पे ये हुई थी, ठीक है, चार स्थानों पर हुई बौद्ध संगीतियां, जो बौद्ध संगीतियां थी वो चार जगह हुई थी, तो इनका सही कालक्रम आपको लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सी हुई थी, फिर बाद में कौन हुई थी, फिर उसके बाद कौन हुई थी, इस, इस तरह से आपको लगाना है, ठीक है। तो सही कालक्रम आपको नीचे दिए हुए कूट से ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले इनका स्थान था, पहला स्थान कौन सा था? राजगृह, ठीक है। पहला स्थान इसका कौन था? राजगृह, जिनकी बौद्ध संगीति थी चार। चार स्थानों की यहाँ बात की जा रही है, आप ध्यान दीजिएगा इसको, यहाँ चार स्थानों की बात की जा रही है। फिर चार शासन काल की भी आपसे बात पूछी जाती है, उस टाइम शासन काल में पहली बौद्ध संगीति में किसका शासन था, दूसरे में किसका था, इस तरह से। लेकिन यहाँ पे अभी क्या पूछा जा रहा है, आपसे स्थानों की बात की जा रही है, ठीक है, जगह की। तो पहली बौद्ध संगीति जो हुई थी वो राजगृह में हुई थी, दूसरी कहाँ हुई थी? वैशाली में हुई थी, ठीक है। तीसरी पाटलिपुत्र में हुई थी और चौथी कुंडल कुंडलवन में हुई थी। तो पहली बौद्ध संगीति जो है वो राजगृह में हुई थी, दूसरी वैशाली में हुई थी और तीसरी पाटलिपुत्र में हुई थी और चौथी जो है वो कुंडल ग्राम में हुई थी। ओके, पहली कहाँ हुई थी? राजगृह में, फिर वैशाली, राजगृह, फिर वैशाली, फिर पाटलिपुत्र और लास्ट में कुंडल वन, ठीक है। इस तरह से आप याद रखेंगे इनको। क्वेश्चन 58, गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? ठीक है, जो भगवान बुद्ध थे उन्होंने अपनी मृत्यु के उपरांत, ठीक है, कि उनकी मृत्यु के बाद कौन कौन बौद्ध संघ का नेतृत्व करेगा, उसके लिए इन्होंने किसको नामित किया था? ठीक है, तो इनमें से तो कोई भी नहीं है, ठीक है, इनमें से कोई भी व्यक्ति नहीं है।
तो इस तरह क्वेश्चन तो छोड़ ही दीजिए जिसमें कोई सही आंसर नहीं होता है, उसे तो याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है उसे समझने की। सियादवाद सिद्धांत, ठीक है, जो सियादवाद सिद्धांत है किससे संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। सियादवाद सिद्धांत जो है वो जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है, याद रखेंगे आप। जो सियादवाद सिद्धांत है वो किससे संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर साठ, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? पाँच में हुआ था, ठीक है। गौतम बुद्ध का जो जन्म था वो पाँच में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? पाँच में, ठीक है। बौद्ध शिक्षा का केंद्र, बौद्ध शिक्षा का केंद्र क्या है? विक्रमशिला, ठीक है। बौद्ध शिक्षा का केंद्र था विक्रमशिला। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, जो बौद्ध शिक्षा थी उसका केंद्र क्या था? बौद्ध शिक्षा का केंद्र विक्रमशिला था, ठीक है। विक्रमशिला का नाम याद रखेंगे, बौद्ध शिक्षा का केंद्र विक्रमशिला था, ठीक है। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ है? तो ये सांची में है, ठीक है। भारत में सबसे बड़ा जो बौद्ध स्तूप है वो कहाँ पर है? सांची में, ठीक है। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप सांची में है। ये नाम आप सांची का याद रखेंगे कि सांची में सांची में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, ठीक है, जो कि भारत में है। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ पर है? सांची में, ठीक है। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवी की पूजा कृष्ण का वर्ण किया गया है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा ग्रंथ है, ठीक है, जिसमें कि ग्रंथ में सर्वप्रथम सबसे पहले, ठीक है, देव की पूजा, जो देव है, देव के पुत्र, ठीक है, देव के, देवकी के पुत्र, देवकी के पुत्र जो कृष्ण थे का वर्णन किया गया है, ठीक है। ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसमें सबसे पहले देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन मिलता है? ठीक है, कृष्ण को आप सभी जानते हैं, देवकी और वासुदेव के भी पुत्र थे। तो देवकी के जो पुत्र थे कृष्ण, उनका सबसे पहले वर्णन कौन से ग्रंथ में मिलता है? तो कौन से ग्रंथ में मिलता है? तो इनका उल्लेख छांदोग्य उपनिषद है, छांदोग्य उपनिषद में इनका उल्लेख मिलता है, ठीक है। ये उपनिषद आप याद रखेंगे कि छांदोग्य उपनिषद, ठीक है, छांदोग्य उपनिषद में इनका उल्लेख सबसे पहले मिलता है, ठीक है। छांदोग्य उपनिषद याद रखेंगे आप, छांदोग्य उपनिषद में सबसे पहले जो देवकी के पुत्र कृष्ण है उनका वर्णन मिलता है, ठीक है।
Question number sixty four, Jain समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के स्थाप संस्थापक थे, ठीक है। जो जैन धर्म डिवाइड हुआ है, जब इसको डिवाइड किया गया था तो इनका जो पहला भाग है जिसको श्वेतांबर बोलते हैं, ठीक है, जैन समुदाय में प्रथम विभा प्रथम जिनका विभाजन हुआ था, सबसे पहले विभाजन हुआ था श्वेतांबर के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक स्थूलभद्र थे। कौन थे? स्थूलभद्र, ठीक है, इनका नाम यहाँ पे याद रखेंगे, स्थूलभद्र, ठीक है। तो स्थूलभद्र थे, वे श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे, ठीक है। और श्वेतांबर जो संप्रदाय है वो जैन समुदाय है, ठीक है, जैन से संबंधित है। ये पहले पहला जो विभाजन हुआ था श्वेतांबर में, ठीक है, इनमें स्थूलभद्र इनके संस्थापक थे। क्वेश्चन नंबर 65, भारत में सबसे प्राचीन बिहार है, ठीक है, भारत में सबसे प्राचीन बिहार है नालंदा, ठीक है। नालंदा जो है बिहार में सबसे ज्यादा प्राचीन है, ठीक है, सबसे ज्यादा प्राचीन भारत में बिहार है, जहाँ की नालंदा की बात की जाती है, नालंदा विश्वविद्यालय है। प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? ठीक है, तो ये पाटलिपुत्र में हुआ था। पहला प्रथम, अब बुद्ध की बात नहीं की जा रही है यहाँ पे, यहाँ पे जैन की बात की जा रही है, ठीक है। तो प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में, ठीक है। प्रथम जैन महासभा का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था। द्वितीय जैन सभा का आयोजन बल्लभी में हुआ था, ठीक है। पहली जैन सभा का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ है, दूसरी जैन सभा का आयोजन बल्लभी में हुआ है, ठीक है। दूसरी जैन सभा का आयोजन बल्लभी में हुआ है और पहली का पाटली में हुआ है, ठीक है। दोनों का आप याद रखेंगे कि दूसरी का कहाँ पर हुआ है, बल्लभी में। दूसरी जैन सभा, जैन की बात हो रही है, दूसरी जैन सभा का आयोजन बल्लभी में हुआ है और पहली का पाटलिपुत्र में हुआ है। जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में है? ठीक है, इंपॉर्टेंट है। जैन साहित्य का, ठीक है, जैन साहित्य का जो संकलन है वो कौन सी भाषा और कौन सी लिपि उसमें यूज हुई है? तो कौन सी भाषा यूज यूज हुई है? प्राकृतिक भाषा है और अर्धमागधी लिपि है इसमें, ठीक है। जो जैन का संकलन है, जैन साहित्य का जो संकलन किया गया है उसकी भाषा प्राकृतिक है और उसका उसकी जो लिपि है वो अर्ध मागधी है, ठीक है। अर्धमागधी लिपि है और प्राकृतिक भाषा है, ठीक है, प्राकृत भाषा है और अर्धमागधी लिपि है किसकी? जैन साहित्य के संकलन की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों से समकालिक नहीं है? कौन सा एक ऐसा है जो कि तीनों के समकालिक नहीं है? नहीं पर आप इसे ध्यान देंगे, ठीक है? तो नहीं है बिंबिसार, गौतम बुद्ध, ठीक है, और प्रसेनजीत, ठीक है। प्रसेनजीत, गौतम बुद्ध, बिंबिसार ये सभी एक दूसरे से संबंधित है, ठीक है। बिंबिसार, गौतम बुद्ध, ठीक है, और प्रसेनजीत ये एक दूसरे से संबंधित है, लेकिन जो मिलिंदी हैं वो इनसे संबंधित नहीं है। आप डिटेल वाली किताब देखोगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। थ्योरी वाली आप देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर, निम्न कथनों का पर विचार कीजिए, ठीक है। इन कथनों में आपको विचार करना है, जो सही हो मैं आपको बता दे रही हूँ, ठीक है, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता है, क्वेश्चन कवर नहीं हो पाते हैं। गौतम बुद्ध की माता कोलिया राजवंश की राजकुमारी थी, ठीक है। ये बात सही है कि जो गौतम बुद्ध की माता थी वो किसकी आ, कौन से राजवंश से संबंधित थी? वो कोलिया राजवंश से संबंधित थी, ठीक है। तो गौतम बुद्ध की माता कोलिया राजवंश की राजकुमारी थी और तेईसवें तीर्थकर, जो तेईसवें तीर्थ तीर्थकर थे पार्श्वनाथ, ठीक है, बनारस के थे। जो पार्श्वनाथ थे वो तेईसवें तीर्थकर थे और ये कहाँ से संबंधित थे? बनारस से, ठीक है। तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ बनारस से संबंधित थे और गौतम बुद्ध की माता कोलिया राजवंश की राजकुमारी थी, ठीक है। बार बार रिपीट कर देती हूँ ताकि आपको याद रह जाए ये क्वेश्चन। इकहत्तर, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में, ठीक है, पौरन नामक समारोह आयोजित किया किया गया था या किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे इस ये जो समारोह आयोजित किया जाता है प्राचीन भारत के बौद्ध मठ, जो प्राचीन भारत के जो बौद्ध मठ है इसमें पौरन, पौरन नाम आप याद रखेंगे, पौरन, पौरन नामक समारोह का आयोजन यहाँ पे होता है, ठीक है, जो कि जो किससे संबंधित है? वर्षा ऋतु, ठीक है, जो वर्षा का टाइम होता है, वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकार रोकती का अवसर होता है, ठीक है। ये किसका अवसर होता है, जो किससे संबंधित है? ये ये संबंधित है कि वर्षा ऋतु के दौरान होता कब है? वर्षा ऋतु के दौरान होता है, ठीक है। मठों में प्रवास के समय, ठीक है, मठों में जो प्रवास रहने के लिए आते हैं, रहते हैं लोग, प्रवास के समय जो रह रहे होते हैं, ठीक है, प्रवास कहते हैं रहने को, भिक्षुओं जो जो लोग वहाँ पर रहते हैं संन्यासी द्वारा किए गए अपराधों, अगर उनसे कोई अपराध हो जाता है, उनसे कोई यदि गलती हो जाती है, ठीक है, कि तो उस वो ऐसा समय होता है जब उसे वो स्वीकार करते हैं, ठीक है, स्वीकार रोकती का अवसर होता है, ठीक है। वो अपनी गलतियों को इस टाइम स्वीकार करते हैं, यदि उनसे कोई गलती, कोई अपराध हुआ है तो क्षमा याचना करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, कश्मीर में कनिष्क के शासन काल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, कश्मीर में, ठीक है, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में, ठीक है, कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति कश्मीर में हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? उसकी अध्यक्षता की थी वसुमित्र ने, ठीक है, वसुमित्र ने कश्मीर में जो कनिष्क के शासनकाल में, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था उसकी अध्यक्षता वासुमित्र ने की थी, ठीक है, वसुमित्र ने उसकी अध्यक्षता की थी। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, जैन धर्म के अहिंसा पर बल ने कृषकों को जैन धर्म अपनाने से रोका, ठीक है, पहला कथन ये। दूसरा है, कृषि में कांटों एवं कीड़ों की हत्या होना शामिल है। तो ये दो कथन दिए गए हैं, आपसे पूछा गया है कौन सा सही है नहीं है, ठीक है। तो ए और आर दोनों सही हैं, ए भी सही है और आर भी सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ठीक है, लेकिन आर ए से संबंधित नहीं है, आप ये कह सकते हैं, ठीक है, कि एक दूसरे से ये संबंधित नहीं है। तो जैन धर्म के, जब जैनों का धर्म था तो जैन धर्म में अहिंसा पर बल ने कृषकों को जैन धर्म अपनाने से रोक दिया था। जो कृषि लोग थे, जो कृषक थे, इनको जैन धर्म अपनाने से रोक दिया था, क्योंकि जैन धर्म के अहिंसा पर, क्योंकि जैन धर्म ने अहिंसा पर बल दिया था, ठीक है। और कृषि जो खेती बाड़ी होती है, कृषि होती है, उसमें कीड़े मकोड़े तो मरते ही हैं, ठीक है। तो कृषि में कीटों एवं कीटों और कीड़ों की हत्या होना शामिल था, ठीक है। तो इनमें कीड़े मकोड़े तो होते ही हैं, जब फसलें होती हैं तो, है ना, तो वो भी साथ में मर जाते हैं। अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना अंग है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है ये। अष्टांगिक मार्ग, अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना किसका अंग है, आपको बताना है ये, ठीक है। धर्म चक्र प्रवर्तन सूत, ठीक है, किसका अंग है ये? धर्म चक्र, धर्म चक्र प्रवर्तन सूत के विषय वस्तु का अंग है ये, ठीक है। किसका अंग है ये? धर्म चक्र प्रवर्तन सूत के विषय वस्तु का अंग है अष्टांग मार्ग की संकल्पना, ठीक है। अष्टांग मार्ग की जो संकल्पना है वो धर्म चक्र प्रवर्तन सूत के विषय वस्तु का अंग है, ओके।
मिलिंद पंधो, ठीक है, मिलिंद पंधो मिलिंद के प्रश्न। मिलिंद पंधो का क्या मतलब है? मिलिंद के प्रश्न, ठीक है, मिलिंद मिलिंद पंधो मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? ठीक है, ये जो ये जो प्रश्न है वो किस किस के राजा मिलिंद, राजा जो मिलिंद थे और बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के ये प्रश्न है नागसेन, ठीक है, कौन से राजा से संबंधित है? नागसेन से, ठीक है। मिलिंद प्रश्न, मिलिंद के जो प्रश्न है, मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद, राजा मिलिंद एक राजा थे और किस बौद्ध बौद्ध भिक्षु, ये कौन सा बौद्ध भिक्षु था? तो इस बौद्ध भिक्षु का नाम है नागसेन, ठीक है। नागसेन नाम का जो एक बौद्ध भिक्षु था और राजा मिलिंद, राजा मिलिंद और नागसेन नाम का जो बौद्ध भिक्षु था, इन दोनों के बीच शब्दों का जो प्रश्न उत्तर हुए थे, संवाद हुआ था, ठीक है, उसके उससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, ठीक है, सेवेंटी सिक्स में आपसे पूछा गया है महायान बौद्ध धर्म से, ठीक है, जो महायान है, महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अब लोक, अब बोधिसत्व, जो बोधिसत्व एक शब्द आया है यहाँ पे, और अवलोकितेश्वर, ठीक है, अवलोकितेश्वर और को और किन अन्य नाम से जा, जानते हैं, ठीक है। जो महायान बौद्ध धर्म, जो महायान बौद्ध धर्म है, इन्हें किन किन नामों से जानते हैं? एक तो बोधिसत्व हो गया, ठीक है, बोधिसत्व, बोधिसत्व अवलोकन, अवलोक, अवलोकन स्वर हो गया, और, और कौन सा नाम से जानते हैं? और इसको जानते हैं, और इसे पद्मापाणी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, पद्मापाणी के नाम से भी जाना जाता है इसे, ठीक है। बोधिसत्व, अवलोकितेश्वर और पद्मापाणी के नाम से भी इसे जाना जाता है, किसे? महायान बौद्ध धर्म को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते थे, ठीक है। बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों ही किस बात पे विश्वास करते थे? कौन सी ऐसी बात थी कि बौद्ध भी विश्वास करते थे और जैन भी विश्वास करते थे? स्त्री तथा पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। बौद्ध और जैन धर्म दोनों धर्म ये मानते थे कि स्त्री और पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों धर्मों का मानना था कि जो स्त्री और पुरुष दोनों ही समान रूप से मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं, ठीक है। बौद्ध में, बौद्ध धर्म भी ये बात मानता था और जैन धर्म भी ये बात मानते थे कि जो स्त्री और पुरुष दोनों ही मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? ठीक है, जो बौद्ध धर्म था दो, ये दो संप्रदायों में विभाजित हो गया था। ठीक है, जो बौद्ध धर्म है तो दो पार्ट में डिवाइड हुआ था, ये एक महायान बन गया था और दूसरा हीनयान बन गया था। ठीक है, महायान और हीनयान, बौद्ध धर्म की महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? सबसे ज्यादा मौलिक अंतर इसमें कौन सा है? तो सबसे ज्यादा मौलिक जो अंतर इसमें है देवी देवताओं की पूजा। ठीक है, जो देवी देवताओं की पूजा है ये इसमें सबसे अधिक मौलिक अंतर है। ठीक है, तो सबसे बड़ा मौलिक अंतर इसमें इसमें क्या है दोनों में? देवी देवताओं की पूजा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 79, जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजित हुआ था? ठीक है, जो जैन धर्म था वो दो पार्ट में डिवाइड हुआ था, तो महायान और हीनयान, एक तो था, सॉरी ये महायान हीनयान तो, तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, कंफ्यूजन मत होना बौद्ध जैन में। तो महायान और हीनयान तो बौद्धों से संबंधित है। जैन धर्म किस किस से संबंधित है? जैन धर्म जो डिवाइड हुआ था, जैन धर्म श्वेतांबर और दिगंबर में डिवाइड हुआ था। ठीक है, जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजित हुआ था? तो कब विभाजित ये हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में जो जैन धर्म था वो श्वेतांबर और पीतांबर संप्रदाय में विभाजित हो गया था। ठीक है, जैन धर्म का विभाजन श्वेतांबर और पीतांबर में हुआ था चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 80, सुमेलित कीजिए। इसमें आपको मिलान करने हैं, सुमेलित करने हैं। पहला है प्रथम बौद्ध संगीति, जो पहली बौद्ध संगीति है उसका संबंध किससे है? महाकश्यप से। ठीक है, पहली बौद्ध संगीति का संबंध किससे है? महाकश्यप से। द्वितीय बौद्ध समिति का जो संबंध है वो सप्सकामी से है। ठीक है, ये सप्सकामी से। और तीसरी बौद्ध संगीति का संबंध मोगली पुत्र से है। ठीक है, तीसरी बौद्ध संगीति का संबंध मोगली पुत्र तिस्य से है और चौथी बौद्ध संगीति का संबंध वासु मित्र से है। ठीक है, इस तरह से ये एक ये संबंधित है, ये बौद्ध संगीति आप याद कर लेंगे एक साथ ही कि पहली बौद्ध संगीति किससे संबंधित है, और डिटेल वाला एक बार वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होते चले। यहाँ मैं समझाने बैठूँगी तो ये, ये और ही बड़ा हो जाएगा, पचास क्वेश्चन भी नहीं हो पाएँगे। ठीक है, तो इसलिए प्रथम बौद्ध संगीति आप ऐसे याद रखिए महाकश्यप के टाइम में हुई थी। द्वितीय बौद्ध संगीति, ठीक है, सब कामी के, सब कामी का संबंध इससे है। तीसरी बौद्ध संगीति का संबंध मोग, मोगली पुत्र से है, ठीक है? और चौथी बौद्ध संगीति का संबंध तो वासुमित्र से है, ठीक है? Question number eighty one eighty one में निम्न में से कौन से धर्म पुनर्जन्म से पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, ठीक है? कौन सा ऐसा धर्म है जो कि किसमें पुनर्जन्म में विश्वास करता है? तो पुनर्जन्म में विश्वास हिंदू धर्म भी करता है, ठीक है? आपने सुन रखी होंगी कहानियाँ बहुत सारी। तो पुनर्जन्म में विश्वास तो हिंदू धर्म भी करता है, बौद्ध धर्म भी करता है और जैन धर्म भी करता है। तो हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म तीनों धर्म ही पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, ठीक है? बौद्ध धर्म भी पुनर्जन्म में विश्वास करता है, जैन धर्म भी करता है और हिंदू धर्म भी करता है, ठीक है? Question number eighty two, question number बयासी, बौद्ध संगीतियों के चार आयोजकों का सही क्रम क्या है, ठीक है? अब बौद्ध संगीति की जो चार आयोजक हैं, ठीक है, इन आयोजकों का क्रम आपसे पूछा गया है कि कौन किस किस के शासनकाल में ये बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। तो सबसे पहला अजातशत्रु, ठीक है, इनका क्रम आप लगा लीजिए, अजातशत्रु, कालाशोक, ठीक है, अशोक और कनिष्क, ठीक है। देखिए अजातशत्रु, आप कुछ तुकबंदी से याद करिएगा, अजातशत्रु फिर कालाशोक, ठीक है, पहली बौद्ध संगीति का क्रम है, सबसे पहली बौद्ध संगीति हुई थी अजातशत्रु के शासनकाल में, फिर कालाशोक आया, फिर अशोक, फिर कनिष्क, ठीक है। इस तरह से आप तीनों याद रखेंगे, अजातशत्रु, कालाशोक, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर तिरासी, निम्न में से कौन एक त्रिपिटक का अंग नहीं है? नहीं पर विशेष ध्यान देना है आपको, ठीक है। तो कौन सा त्रिपिटक का अंग नहीं है? तो कौन सा नहीं है? जातक। जातक का संबंध त्रिपिटक से नहीं है, ठीक है, इसका संबंध नहीं है इससे। क्वेश्चन नंबर 84, चौरासी, ऋग्वेद में, ऋग्वेद में किन दो जैन तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? ठीक है, ऋग्वेद में किन दो जैन तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? तो किस किस का मिलता है? एक तो ऋषभ देव का मिलता है, ठीक है, ऋषभ देव का मिलता है, और दूसरा, दूसरा किसका मिलता है? अरिष्ट नेमी का, ठीक है। अरिष्ट नेमी और ऋषभ देव, अरिष्ट नेमी और ऋषभ देव दोनों नाम आप याद रखेंगे, अरिष्ट नेमी और ऋषभ देव। अरिष्ट नेमी और ऋषभ देव का संबंध, इनका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, जो कि जैन तीर्थकर है, ठीक है। जैन तीर्थ तीर्थकर जो हैं, इनका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। कौन से दो ऐसे जैन तीर्थकर हैं? पहला तो ऋषभ देव है, दूसरा अरिष्ट नेमी है, ठीक है। अरिष्ट नेमी का नाम याद रखेंगे, ऋषभ देव का तो आपको आसानी से याद रह जाएगा, अरिष्ट नेमी याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी, यहाँ आपको दो सूची दी गई है जिनको मिलाना है। पहली में महावीर का नाम है, दूसरा उनका अर्थ है, ठीक है। तो इनका पहला है केवलीन, ठीक है, केवलीन का अर्थ क्या होता है? पूर्ण ज्ञान, ठीक है, केवलीन का अर्थ क्या है? पूर्ण ज्ञान, ठीक है, केवलीन का अर्थ होता है पूर्ण ज्ञान, याद रखेंगे आप, केवलीन का अर्थ है पूर्ण ज्ञान, ओके, केवलीन का अर्थ क्या है? पूर्ण ज्ञान। दूसरा है जिन, ठीक है, जिन का संबंध है इंद्रियों की जीतने वाला, ठीक है, जिनका मतलब है, जिनका मतलब क्या है? इंद्रियों को जीतने वाला, जिनका मतलब है इंद्रियों को जीतने वाला, ठीक है, इंद्रियों को जीतने वाला। महावीर, महावीर, महावीर का, का अर्थ क्या है? अपरिमित पराक्रमी, ठीक है, अपरिमित पराक्रमी, ठीक है, महावीर का क्या अर्थ है? अपरिमित पराक्रमी, ठीक है, महावीर का अर्थ है अपरिमित पराक्रमी। और लास्ट है इसमें निर्ग्रंथ, ठीक है, निर्ग्रंथ का संबंध क्या है? इसका अर्थ क्या है? बंधन रहित, ठीक है, निर्ग्रंथ का जो अर्थ है वो बंधन रहित है, ठीक है। चलिए, तो ये वाले क्वेश्चन यहीं तक रखते हैं, वीडियो बड़ा हो जाएगा, बाकी इसके कुछ बचे हुए हैं वो नेक्स्ट थर्ड पार्ट में हम इसके कर लेंगे, ठीक है। तो ये 85 तक क्वेश्चन हो गए हैं, 86 से आपको दूसरे पार्ट में करा दूंगी क्योंकि आधे घंटे का वीडियो हो गया है, फिर वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा नहीं तो, ठीक है। Thank you all of you, thank you for watching.